गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है अनुराग और आज से हम जो है एट्थ क्लास हिंदी मीडियम की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आप लोग जुड़ जाएँ हमारे साथ और इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दिया होता है उस पर क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है? जब भी आप वीडियो अपलोड किया जाएगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है? इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और हम एक एक चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से करेंगे बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे और इसका नाम है फसल और उसका उत्पादन, ठीक है? फसल क्या होती है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, आज पहला टॉपिक है इसका फसल। फसल क्या होता है ये हम पढ़ेंगे, ठीक है? तो फसल क्या होती है, देखो एक बड़े क्षेत्र में एक ही तरीके के पौधे उगाना उसको कहते हैं फसल, ठीक है? फसल का मतलब ही होता है कि एक बड़े क्षेत्र में एक तरीके के पौधे जो है उगाए जाते हैं उसको कहते हैं फसल, ठीक है? तो जब एक ही किस्म के पौधे किसी एक किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो इसे फसल कहते हैं। उदाहरण के लिए गेहूँ की फसल का अर्थ होता है खेत में उगाए जाने वाले आ, सभी पौधे गेहूँ के होंगे। देखो इसका मतलब क्या है कि फसल जब हम बोलते हैं तो फसल का मतलब होता है कि एक ही तरीके के एक ही किस्म के पौधे जो हैं एक बड़े क्षेत्र पे, एक बड़े एरिया पे या बड़े खेत में उगाए जाते हैं, उसको कहते हैं फसल। जैसे कि हम बोलते हैं गेहूँ, गेहूँ की फसल, तो गेहूँ की फसल का मतलब है गेहूँ के पौधे समान तरीके के, मतलब गेहूँ के पौधे एक लंबे एक बड़े क्षेत्र में उगाए जा रहे हैं तो उसको बोलते हैं अपन फसल। जैसे हम बोलते हैं धान की फसल, धान की फसल का मतलब हो गया कि एक बड़े क्षेत्र में जो है धान यानी चावल उगाया जा रहा है तो उसको बोलते हैं अपन फसल, ठीक है? ये है इसका मतलब। दूसरी चीज़, भारत एक विशाल देश है, यहाँ ताप, आर्द्रता, वर्षा जैसी जलवायु परिस्थितियाँ एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न होती है। मतलब भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे जो जलवायु जलवायु जो होती है, जलवायु परिस्थितियाँ होती हैं, जैसे वर्षा, ताप, आर्द्रता सभी जगह अलग अलग है। जैसे राजस्थान में अत्यधिक तापमान पड़ता है, गर्मियों में बहुत अत्यधिक गर्मी पड़ती है, ठीक है। और ये जो हमारे देश का दक्षिणी जो क्षेत्र है जैसे तमिलनाडु, कर्नाटका, यहाँ पे एक तरीके से मीडियम लेवल की गर्मी होती है, ठीक है। ऐसे ही ये अलग-अलग जो है ये परिस्थितियाँ होती है। वर्षा कहीं पे ज़्यादा होती है तो कहीं पे कम होती है। जैसे हम, हम पूर्वी इलाकों में जाएंगे जैसे असम, मेघालय वगैरह, वहाँ पे तो वहाँ पे क्या होती है, अत्यधिक वर्षा होती है, ठीक है। राजस्थान में कम वर्षा होती है। तो ये अलग-अलग जलवायु परिस्थितियाँ होती है और अलग-अलग क्षेत्र, मतलब सभी जगह अलग-अलग होती है भारत में, ठीक है। अतः देश के विभिन्न भागों में विभिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है। इन्हीं जलवायु परिस्थितियों के कारण अलग-अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती है, ठीक है। इतना क्लियर है। अब मुख्य रूप से फसलें दो प्रकार की होती हैं, इसमें एक तो है खरीफ की फसल और एक होती है रबी की फसल, ठीक है। खरीफ की फसल क्या होती है, जो वर्षा ऋतु में उगाई जाती है और वर्षा ऋतु हमारे भारत में जून से सितंबर तक होती है। तो वर्षा ऋतु में जो फसल उगाई जाती है उनको बोलते हैं अपन खरीफ की फसल, खरीफ क्रॉप, ठीक है। और जो शरद ऋतु यानी शीत ऋतु में सर्दियों में जो फसल उगाई जाती है उसको बोलते हैं अपन रबी rabi crop, ठीक है, या रबी की फसल, ठीक है। तो देखिए खरीफ की फसल वह फसल जिसे जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है खरीफ की फसल कहलाती है। भारत में वर्षा ऋतु मुख्य रूप से जून से सितंबर तक होती है, यानी ये फसल जो है खरीफ की फसल जून से सितंबर तक उगाई, उगाई जाती है। जैसे मक्का, धान, सोयाबीन, मूंगफली, कपास और दालें जैसे मोठ, मूंग, उड़द, ये सारी दालें जो हैं इसी में आती हैं। रबी की फसल जो है ये क्या होती है, शीत ऋतु यानी अक्टूबर से मार्च तक उगाई जाने वाली फसल, फसलें जो हैं अक्टूबर से मार्च तक, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा चेंज कर लेना, मई और ब्रैकेट लगा लेना इस पर, ठीक है। तो शीत ऋतु यानी अक्टूबर से मार्च तक में उगाए जाने वाली फसलें रबी की फसलें कहलाती हैं। जैसे गेहूं, जौ, चना, मटर, ये जो है सरसों, ये सारी क्या होती हैं, रबी की फसल होती है। एक और फसल होती है जायद की फसल जो कि गर्मियों में उगाई जाती है, जैसे तरबूज, खरबूजा हो गया यानी वाटरमेलन, मस्क मेलन हो गए, ककड़ी हो गए, ठीक है, कुकुम्बर, ये सारी फसलें जो होती हैं उस मौसम में उगाई जाती है, जायद की फसलें बोलते हैं उनको। तो ये मुख्य रूप से फसलों को बांटा जाता है इस तरीके से। रबी फसल क्या होती है दोबारा बता रहा हूँ, रबी की फसल यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों, बड़े एग्जाम, बड़े लेवल के एग्जाम में भी यहाँ से पूछे जाते हैं, कॉम्पिटिशन जो एग्जाम्स होते हैं बच्चों वहाँ भी पूछे जाते हैं। तो रबी सॉरी खरीफ की फसल जो होती है kharif crop, ये वर्षा ऋतु में उगाई जाती है और वर्षा ऋतु कब से कब होती है, जून से लेकर सितंबर में, ठीक है। और rabi crop जो है शीत ऋतु यानी शरद ऋतु में उगाई जाती है और ये टाइम पीरियड जो है ये होता है अक्टूबर से आ, मार्च तक, ठीक है। और एक होती है जायद, जायद की फसल जो कि गर्मियों में उगाई जाती है, ये आप ध्यान रखेंगे, अब मार्च से जून तक, ठीक है, ये इनका टाइम पीरियड होता है। तो ये था इसका इंट्रोडक्शन। अब कल हम पढ़ेंगे इसके आगे कृषि पद्धतियाँ कौन-कौन सी होती है, यानी कृषि जब हम फसल उगाते हैं तो उसमें कौन-कौन सी पद्धतियाँ, कौन-कौन सी विधियाँ उपयोग में ली जाती है उसको उगाने के लिए। तो ये हम सारा डिटेल में पढ़ेंगे अगली क्लास में। तो जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक stay safe, take care, bye bye, have a good day.